Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. आज मैं आपको एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बताने वाला हूं, that is tricks to remember the articles related to Panchayati Raj. Okay, तो बहुत से आर्टिकल्स होते हैं, मैं बता दूं 243 से लेकर 243 ओ तक याद रखिए आर्टिकल्स हैं। अब उनको याद करना बहुत डिफिकल्ट होता है, तो आज मैं आपको एक बहुत आसान सी ट्रिक बताऊंगा जिसके बाद आपको ऑटोमेटिकली सारे आर्टिकल्स याद हो जाएंगे। ओके, तो चलिए डिस्कस करते हैं ऐसी कौन सी ट्रिक है जो मैं विद इन टू मिनट्स आपको ट्रिक बताने वाला हूँ। ओके, सो let's start. सबसे पहले अगर थोड़ा बेसिक बताऊं, पंचायती राज के बारे में थोड़ा डिस्कस करूं तो याद रखिएगा पंचायती राज हमारे पार्ट नाइन ऑफ the constitution में मेंशन है और ये seventy third constitution amendment act 1992 के थ्रू ऐड हुआ था, याद रखिएगा। और इसमें इसकी वजह से eleventh schedule of the constitution भी ऐड किया गया, तो ये आपको याद रखना। इसके अंदर आर्टिकल कौन कौन से हैं, आर्टिकल नंबर 243 से लेकर आर्टिकल 243 ओ। अब इनकी ट्रिक कैसे है, कैसे याद करें ये आर्टिकल्स, तो जल्दी से दो मिनट के अंदर सारे आर्टिकल समझ लेते हैं। ओके, सबसे पहले 243 में क्या लिखा हुआ है, देखिए 243 स्टार्ट कर रहे हैं हम। तो सबसे पहले पंचायती राज की जितनी भी चीज़ें डेफिनेशंस वगैरह होंगी वो मेंशन होगी, क्योंकि देखो स्टार्ट कर रहे हैं तो याद रखिएगा वेरियस टर्म्स जो रहते हैं स्टार्टिंग में सब डिफाइन करना पड़ता है ना। तो 243 में क्या लिखी है, डेफिनेशंस लिखी हुई हैं, तो पंचायती राज से रिलेटेड। ओके, तो वही यहाँ पॉइंट लिखा हुआ है। अब एक एक करके स्टार्ट करें। 243 ए, ए से क्या होगा, ए से होगा असेंबली, आपको याद रखना है। ए से क्या होगा, असेंबली याद रखना है। अब देखो असेंबली होती है, लोगों की असेंबली होती है कि नहीं, तो गांव में याद रखिए जो असेंबली होती है लोगों की उसे हम कहते हैं ग्राम सभा। क्या कहते हैं हम उन लोगों को, ग्राम सभा। ग्राम सभा कहने का मतलब जो लोग वोट करते हैं पंचायती राज में, रिमेंबर। तो जो रजिस्टर्ड वोटर होते हैं उन्हें हम ग्राम सभा कहते हैं। तो वही मैंने लिखा असेंबली होगी, लोगों की असेंबली होगी, मतलब वो ग्राम सभा के रिलेटेड बात कर रहा आर्टिकल किसमें, 243 ए में। तो ऐसे आपको याद रखना। What is Gram Sabha, registered voters of that constituency, मतलब जो भी पंचायती राज आ रहा होगा उसके अंदर रजिस्टर्ड वोटर्स होते हैं उन्हें कहते हैं हम ग्राम सभा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं 243 बी। बी से अब आपने देखा बनाना, बनाना मतलब नहीं किसी को बनाते हैं हम, रिमेंबर, ठीक है। तो यहां पर क्या बनाया गया है, यहां बनाया गया थ्री टायर सिस्टम। पंचायती राज में क्या बनाया गया है, थ्री टायर सिस्टम, आपको पता होगा ये बात। ओके, तो देखो इसलिए लिखा 243 बी क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पंचायत, मतलब बनाया गया है, कॉन्स्टिट्यूशन मतलब बनाया गया पंचायत में, तो थ्री टायर सिस्टम बनाया गया, ऐसे याद कर सकते हैं। 243 सी, सी से याद कर लो कंपोजिशन, ठीक है, क्या याद कर लिए, कंपोजिशन। तो इसमें भाई पंचायती राज में चेयरमैन होंगे, मेंबर्स होंगे, पूरा कंपोजिशन डिफाइंड होगा कि नहीं। तो वही अगला पॉइंट क्या लिखा है, कंपोजिशन ऑफ पंचायत 243 सी, ठीक है। अब आते हैं 243 डी में। डी से क्या, डिप्रेस क्लासेस, और डिप्रेस क्लासेस है उनको हमको रिजर्वेशन के थ्रू उनको ऊपर करना पड़ेगा। तो डी से डिप्रेस क्लासेस, तो इसमें क्या लिखा हुआ है डी में, रिजर्वेशन ऑफ सीट्स, तो जो सीट्स रिजर्व्ड है वो आर्टिकल नंबर 243 डी में मेंशन है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं 243 ई, ई से देखिए क्या होता है, कान, ईयर्स, है ना, ईयर और ईयर दोनों एक राइमिंग जैसे लग रहे हैं कि नहीं, ईयर तो ई से ईयर हो गया, ईयर तो कितने साल के लिए पंचायत होती है, तो आपको पता होगा फाइव ईयर्स के लिए होती है। तो ड्यूरेशन ऑफ पंचायत जो है वो 243 ई में है। कैसे याद किया समझे, ईयर से ईयर मैंने बना लिया। ओके, 243 एफ, एफ से फेल हो गया बच्चा, मतलब डिस्क्वालीफाई हो गया, ठीक है। तो डिस्क्वालिफिकेशन फॉर मेंबरशिप जो है वो 243 एफ में मेंशन है। ओके, नेक्स्ट आते हैं 243 जी।
जी, जी से जैसे हम दवाई खाते हैं ना, गोली खाते हैं, आपने सुना होगा, दवाई खाने के बाद हम पावरफुल हो जाते हैं क्योंकि तबीयत खराब हो तो हमें गोली खानी पड़ती है। तो जी से गोली, तो उसमें powers, authority and responsibility of panchayat, क्योंकि हम पावर्स आ गए हैं, याद रखिएगा। तो ऐसे आप याद कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट 243 एच, एच है। अब एक आपने ब्रांड सुना होगा एच टी सी ब्रांड, अब आज की डेट में बंद हो चुका है brand, but H T C brand आपको पता होगा, ठीक है। इसमें आपको क्या करना है, एच को भूल जाना है, ठीक है, क्योंकि एच था ये। टी से याद रखना है, टी से क्या है, टैक्सेस, ओके। देखो कोई ट्रिक तो बनानी पड़ेगी, तो टी से है टैक्सेस, तो इसमें क्या है, power to impose taxes, funds of the panchayat, remember. तो टी से टैक्सेस आप याद कर सकते हो, ठीक है। तो एच टी सी ब्रांड से याद हो गया। नेक्स्ट है 243 आई, आई मतलब क्या, आई से इनकम होता है, इनकम अर्न करना। तो देखिए इसमें constitution of finance commission, income की बात करें तो फाइनेंस कमीशन आपके दिमाग में जरूर आती होगी। तो जो फाइनेंस कमीशन कंपोजिशन कॉन्स्टिट्यूशन है वो यहाँ पर मेंशन है आई से इनकम में, ठीक है। एक पॉइंट और याद रखिएगा, पंचायती राज डे हम कब सेलिब्रेट करते हैं, ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल को, बहुत इंपॉर्टेंट डे है, याद रखिएगा, ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल, ओके। चलिए आगे बढ़ते टू फोर्टी थ्री जे, जे से क्या होता है, जांच बैठाना, जैसे हिंदी बोलते हैं ना हम जांच बैठ गई है, तो जांच मतलब क्या होता है, याद रखना ऑडिट करना, ठीक है। जांच को इंग्लिश क्या कहेंगे, ऑडिट करना। सो जे में क्या है, audit of accounts of panchayat, ठीक है। नेक्स्ट है 243 के, के से क्या, कैंडिडेट बोलते हैं ना, के से कैंडिडेट की स्पेलिंग वैसे तो आपको सी से होता है कैंडिडेट, बट याद करें तरीका, के से कैंडिडेट, कैंडिडेट मतलब क्या हुआ, इलेक्शन टू द पंचायत जो है 243 के में मेंशन है, ये भी आपका रखना है। नेक्स्ट 243 एल, एल, एल मतलब जो यूनियन टेरिटरी है ना, उनके लैंड की बात कर रहे हैं। देखिए आपको देखा होगा यूनियन टेरिटरी हमारे पास जितनी भी है उनके लैंड जो है उसको डिस्कस करना है, तो ऐसे याद कर सकते हो। एल से land, land of UT, remember. So application to union territory मतलब ये पंचायती राज यूनियन टेरिटरी में किस तरह अप्लाइड होगा, 243 एल में डिफाइंड है। एल से लैंड ऑफ यूटी याद कर लिया। एम, एम से मिसिंग एरिया, मतलब हर जगह पंचायत अप्लाइड नहीं होता है, याद रखिएगा, कहीं कहीं मिसिंग भी है, रिमेंबर। जैसे मैं लिखा नागालैंड, मिजोरम, मेघालय, कहीं कहीं ये जो हमारा पार्ट 9 है ये कहीं कहीं अप्लाइड नहीं होता, मिसिंग है, तो part not to apply in certain area 243 M, M से मिसिंग हो गया, ठीक है। नेक्स्ट दो जो है दैट इज 243 एन, एन मतलब क्या होता है, हिंदी बोलते हैं निरंतर, कंटिन्यू। एन से निरंतर को इंग्लिश में कहते हैं कंटिन्यू। तो देखिए निरंतर मैंने लिखा ब्रैकेट में कंटिन्यूएंस लिखा है, ओके। तो इसमें क्या लिखा है, continuance of existing laws and panchayat, remember N से मतलब जब पंचायती राज आया था ये एक्ट तो बोला गया था एक साल तक, ठीक है। जब ये एक्ट आया, मैंने बताया सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1972 में आया, ठीक है। तो एक साल तक के लिए बोला गया ठीक है, तब तक आपके पास जो एग्जिस्टिंग लॉज थे, ठीक है, वो अभी कंटिन्यू रहेंगे और एक साल बाद वो ऑटोमेटिकली डिसॉल्व हो जाएंगे। तो कंटिन्यूएंस उनको एक साल के लिए मिला था, रिमेंबर। सो वही पॉइंट यहाँ 243 एन में लिखा हुआ, एन से निरंतर, सी से निरंतर को इंग्लिश में कंटिन्यूएंस, तो वहां से आप याद कर सकते हैं, ठीक है। और लास्ट है 243 ओ, ओ मतलब ऑर्डर देना, ठीक है। कौन देगा ऑर्डर, कोर्ट ऑर्डर देगा, तो कोर्ट से रिलेटेड है। तो bar to interference by court in electoral matters, जो इलेक्टोरल मैटर होंगे वो बार है इंटरफेरेंस, कोर्ट इंटरफेरेंस नहीं कर सकता, बार लगा हुआ है, ठीक है। तो ये आप याद कर सकते हो, ऑर्डर, ऑर्डर बाय कोर्ट, ठीक है, ऐसे करके याद कर सकते हो। तो आई होप मैंने आपको बहुत ही सिंपल सेंस में 243 से लेकर 243 ओ जितने भी आर्टिकल्स हैं उनको एक सीक्वेंस ऑर्डर में पढ़ा दिया। ओके, आपको समझ में आ गया होगा, रिमेंबर। तो अगर आप हमारे कंप्लीट कोर्सेज ज्वाइन करना चाहते हैं, यहाँ पर पूरा डिटेल में अब इसके बारे में डिस्क्रिप्शन आप चाह रहे होंगे सर इसके हम डिटेल क्या है, कैसे याद करें, पूरा और डिटेलिंग, तो उसके लिए आप हमारे कोर्सेज को ज्वाइन करो। यहाँ पर Application को डाउनलोड करो, तुरंत Application डाउनलोड करो। रिमेंबर लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, वहाँ पर आपको मेरे सारे कोर्सेज अवेलेबल होंगे, इवन ऑप्शनल के भी क्लासेज अवेलेबल होंगी। नोट्स आप चाहें तो कुरियर करवा सकते हैं अपने घर तक। ओके, वन ईयर प्रोग्राम है, टू ईयर प्रोग्राम है, थ्री ईयर प्रोग्राम है। तो जो भी लोग ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री, फोर या फाइव में दे रहे होंगे, ट्वेंटी फाइव तक भी, उनके लिए पास सारे प्रोग्राम्स अवेलेबल हैं। पर्सनल गाइडेंस प्रोवाइड किया जाएगा, ट्रिक के थ्रू भी हम पढ़ाते हैं, आपको डिटेल भी पढ़ाते हैं, इसमें बच्चों को चीज़ें याद रहें। कैसा लगा आपको ये लेक्चर? मैंने आपको बहुत जल्दी से बता दिया किस तरह पंचायत के आर्टिकल्स याद कर सकते हैं। अगर आपको पसंद आया तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताएं, वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को जितना हो सके उतना शेयर करते जाएं, इसमें और लोगों तक भी पहुंचे। अगर ये ट्रिक पसंद आई है, आप और ऐसे कौन से टॉपिक्स चाहते हैं इसमें मैं आपको ट्रिक के थ्रू बता दूं जिससे आपको अच्छे लेवल की जनरल स्टडीज आपको याद हो जाए, तो कमेंट बॉक्स में जरूर वो टॉपिक्स आप कमेंट करिए, हम आपके उन कमेंट्स को पढ़ के नेक्स्ट वीडियो उसी पे बनाएंगे। Thank you.